हेलो दोस्तों, आपका एक बार फिर स्वागत है आपके अपने चैनल Dailydoseofinvestment में। एक बार फिर से मैं आप लोग के लिए investment के पर्पज से एक इंपॉर्टेंट स्टॉक लेके आऊँ। तो दोस्तों आज हम जिस कंपनी के ऊपर डिस्कशन करने वाले हैं ये काफ़ी छोटी साइज़ की कंपनी है। 200 से 300 करोड़ के बीच में इसकी मार्केट कैप है। करंटली जो कंपनी का मेन वर्क है इस टाइम पे Civil Construction और डिफेंस से रिलेटेड Construction का है। इसके अलावा दोस्तों कंपनी स्पेशलाइज करती है मनी इन्वेस्ट के अंदर, तो यहाँ पे सारे सेगमेंट इस टाइम पे काफ़ी बड़े तरीके से ग्रो कर रहे हैं। और जैसे मैंने आपको बताया, इतनी छोटी कंपनी होने के साथ साथ करंटली जो कंपनी के Valuations है वो एक्सट्रीमली चीप है। तो मुझे लगता है दोस्तों इन चीप Valuations के कारण और जिस हिसाब से कंपनी की ग्रोथ हो रही है लॉन्ग टर्म में काफ़ी शानदार तरीके से मल्टी बैगिंग करके दे सकती है। लेकिन मैंने आप लोग को दोस्तों हमेशा बता रखा है, जब भी मैं किसी स्टॉक के ऊपर डिटेल वीडियो बनाता हूँ, खास करके छोटी साइज़ की कंपनियाँ, तो वहाँ पे आपको देखिए रिकमेंडेशन की तरह नहीं देखना है, आपको अपनी खुद की रिसर्च करनी है। अगर आपको कन्विक्शन आता है उसके बाद ही आपको ऐसे स्टॉक्स में बाय करना है, क्योंकि इस तरह की दोस्तों जो छोटी साइज़ की कंपनी होती है ये काफ़ी रिस्की होती है। लेकिन अगर आप लोग फंडामेंटल्स को फॉलो करेंगे, यहाँ पे अच्छी तरीके से कंपनीज में रिसर्च करेंगे और उसके बाद पेशेंटली होल्ड करेंगे, तो यहाँ पे कई बार इस तरह की कंपनियाँ आपको मल्टी बैगिंग करके देंगी। तो मैं चाहता हूँ आप लोग पूरी वीडियो लास्ट तक देखिए, जिससे आपसे कोई भी इंपॉर्टेंट डिटेल मिस आउट ना हो। अगर आप लोग चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप लोग की कोई भी स्टॉक से रिलेटेड क्वेरी होती है तो आप लोग मेरे जनरल Telegram Channel ज्वाइन कर सकते हैं। मेरे जनरल Telegram Channel का लिंक आपको हर वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। इसके साथ साथ दोस्तों जैसा कि मैं आपको हर वीडियो में बताता हूँ, अगर आपको चैनल की मेंबरशिप लेनी है तो आप लोग को सिंपली यहाँ पे Join Button पे क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग देखिए यहाँ पे Join Button पे क्लिक करेंगे तो उसके बाद यहाँ पे आपको अलग अलग टायर्स की मेंबरशिप देखने को मिलेंगी। यहाँ पे दोस्तों चार मेन मेंबरशिप्स हैं। यहाँ पे पहली मेंबरशिप है फर्स्ट टाइमर, दूसरी बिगनर, तीसरी गोल्ड इन्वेस्टर और चौथी प्लेटिनम इन्वेस्टर। तो यहाँ पे इन चारों मेंबरशिप के दो इंपॉर्टेंट फायदे हैं। लेकिन यहाँ पे दोस्तों जो फोर्थ मेंबरशिप है इसका यहाँ पे आपको एक स्पेशल प्रिविलेज मिलेगी। फोर्थ मेंबरशिप स्पेशली उन लोग के लिए जो अपने लॉन्ग टर्म का पोर्टफोलियो बनाना चाहते हैं या अपने करंट पोर्टफोलियो में कुछ चेंजेस कराना चाहते हैं। अगर आप लोग भी अपने लॉन्ग टर्म का पोर्टफोलियो बनाने में इंटरेस्टेड हैं या अपने करंट पोर्टफोलियो में कुछ चेंजेस कराना चाहते हैं तो आप लोग अपना पोर्टफोलियो मुझे मेल कर सकते हैं। मेरा ईमेल एड्रेस आपको स्क्रीन में सामने देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया, इन चारों में से आपने कोई सी मेंबरशिप ले रखी होगी, आप लोग को यहाँ पे दो एडवांटेज मिलेंगी उसकी। तो सबसे पहली एडवांटेज तो दोस्तों यही होगी कि चैनल की मेंबरशिप लेते ही आपको अपनी स्क्रीन में यहाँ पे मेंबरशिप टैब देखने को मिलेगा। जैसे ही आप लोग इस मेंबरशिप टैब के अंदर क्लिक करेंगे आपको कुछ इंपॉर्टेंट स्टॉक्स के ऊपर यहाँ पे डिटेल वीडियो देखने को मिलेंगी। यहाँ पे दोस्तों मेरा फोकस रहता है आपके लिए इस तरह के माइक्रो कैप, स्मॉल कैप या नैनो कैप स्टॉक्स के ऊपर वीडियो बनाऊं जिनके फंडामेंटल्स अच्छे हों और जिन स्टॉक्स में आप पेशेंटली होल्ड करके मल्टी बैगिंग कर पाएँ। तो इस साल की शुरुआत से दोस्तों मैंने मेंबरशिप शुरू की थी और हम लोगों ने देखे इस साल की शुरुआत से काफ़ी इंपॉर्टेंट स्टॉक्स के ऊपर डिटेल वीडियो बनाई है और काफ़ी स्टॉक्स में बाय करके मल्टी बैगिंग भी की है। तो अगर आप लोग भी दोस्तों इस तरह की देखिए इंपॉर्टेंट वीडियोस को चेकआउट करना चाहते हैं अपना कन्विक्शन डेवलप करने के लिए और उसके बाद बाय करने के लिए, तो आप लोग यहाँ पे मेंबरशिप टैब के अंदर जाके इन वीडियोस को चेकआउट कर सकते हैं चैनल की मेंबरशिप लेने के बाद। तो ये तो पहली एडवांटेज थी चैनल की मेंबरशिप लेने की। इसके अलावा आप लोग को एक और एडवांटेज मिलेगी चैनल की मेंबरशिप लेने की, आप लोग को यहाँ पे मेरा स्पेशल Telegram Channel ज्वाइन करने का मौका मिलेगा।
तो ये Telegram Channel ज्वाइन करने के लिए दोस्तों आपको मेंबरशिप लेने के बाद यहाँ पे पोस्ट पे क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग पोस्ट पे क्लिक करेंगे आपको इसके अंदर मेरे स्पेशल Telegram Channel का लिंक देखने को मिलेगा। तो ये स्पेशल Telegram Channel दोस्तों मैंने अपने यूट्यूब चैनल के मेंबर्स के लिए खोल रखा है, क्योंकि कई बार देखिए मार्केट आवर्स के दौरान मेरे को आपको कुछ इंपॉर्टेंट स्टॉक्स के बारे में सजेशन देने होते हैं, या कई बार मैं खुद कुछ स्टॉक्स में अपनी पोजीशन इंक्रीज करता हूँ या नई बैंक करता हूँ, उसकी भी इन्फॉर्मेशन मैं आपको इसी Telegram Channel के थ्रू देता हूँ। और कई बार दोस्तों सिचुएशन ऐसी भी होती है कि मेरे को आपको कोई स्टॉक बताना होता है तो मैं आपको देखिए एकदम से तो उसके ऊपर वीडियो बना के बता नहीं सकता, मुझे काफ़ी डिटेल वीडियो बनानी पड़ती है। उससे पहले मैं आपके साथ यहाँ पे उन स्टॉक्स के चार्ट शेयर करता हूँ, टेक्निकल चार्ट जो होते हैं उसके साथ साथ स्टॉक्स के बारे में काफ़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स भी शेयर करता हूँ। तो ये सारी इंपॉर्टेंट चार्ट्स और डिटेल इन्फॉर्मेशन भी आपको यहाँ पे इसी Telegram Channel के अंदर देखने को मिलेगी। तो यहाँ पे दोस्तों रिसेंटली मैंने देखे तीन चार स्टॉक जो आपको रिकमेंड किया है यहाँ पे चार्ट्स के थ्रू किए हैं, और वो सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन चार्ट्स के साथ मैंने आपके लिए इसी Telegram Channel पे पोस्ट की है। तो उन स्टॉक्स में दोस्तों करंटली हमें अभी पोजीशन बिल्ड करना है। अगर आप लोग उन स्टॉक्स में पोजीशन बिल्ड करना चाहते हैं तो चैनल की मेंबरशिप लेने के बाद आपको Telegram Channel ज्वाइन करना है। उसके बाद उन सारे इंपॉर्टेंट स्टॉक्स को, उनकी इन्फॉर्मेशन को और साथ में उनके टेक्निकल चार्ट्स को चेकआउट करना है, क्योंकि उन टेक्निकल चार्ट से दोस्तों आपको पता चलेगा कि कौन से इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल है और कौन से इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है जिनके ऊपर आप स्टॉक्स में बाय कर सकते हैं। तो ये तो दोस्तों दो प्रिविलेजेस थी यहाँ पे चैनल की मेंबरशिप लेने की। अब मैं आपको सीधे लेकर चलता हूँ आज के हमारे इंपॉर्टेंट स्टॉक में। तो सबसे पहले हम करते हैं इस कंपनी का ओवरव्यू, जिस कंपनी के ऊपर आज हम डिटेल में डिस्कशन करने वाले हैं। इस कंपनी का नाम है rkec projects. तो वीडियो की शुरुआत में जैसा मैंने आप लोग को बताया था दोस्तों, इस कंपनी का मेन काम है इस टाइम पे Civil Construction का, डिफेंस Construction का और मैरीटाइम वर्क्स का। तो ये एक कंस्ट्रक्शन कंपनी आप कह सकते हैं जिसकी शुरुआत हुई थी थर्टी सेवन साल पहले, काफ़ी तगड़ा एक्सपीरियंस है इसे। तो यहाँ पे कंपनी स्पेशलाइज करती है Civil और Defense Construction के अंदर। इसके अलावा दोस्तों ये कंपनी कंस्ट्रक्ट करती है यहाँ पे बिल्डिंग्स का, हाईवेज का, मरीन वर्क्स का, जैसे मैंने आपको चेकआउट कराया। यहाँ पे कंपनी इसके अलावा ब्रिजेस भी बिल्ड करती है। तो इस तरीके से आप कह सकते हैं कि मॉडर्न इंफ्रास्ट्रक्चर में काफ़ी शानदार तरीके से कंपनी करंटली काम करती है। तो पिछले दस सालों में दोस्तों कंपनी ने काफ़ी शानदार प्रोजेक्ट्स को यहाँ पे कंप्लीट किया है। ये प्रोजेक्ट्स मेनली देखिए यहाँ पे आंध्र प्रदेश के अंदर है, तमिलनाडु के अंदर, गुजरात के अंदर, उड़ीसा के अंदर, राजस्थान के अंदर, महाराष्ट्र के अंदर, पौंडीचेरी हो गया, उसके अलावा यहाँ पे केरला हो गया, मणिपुर हो गया, यहाँ पे उत्तर प्रदेश हो गया। तो यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हैं दोस्तों इतने छोटे साइज की कंपनी होने के बाद भी जिसकी अभी यहाँ पे थ्री हंड्रेड करोड़ से नीचे की मार्केट कैप है, यहाँ पे कंपनी ने ऑल ओवर द इंडिया काफ़ी शानदार तरीके से इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट्स को कंप्लीट किया है। इसके अलावा रिसेंटली दोस्तों कंपनी ने अपनी प्रेजेंस को बाकी स्टेट्स में भी एक्सपेंड किया है। एडिशनली देखिए कंपनी ने अपने को एक्सपेंड किया है यहाँ पे वेस्ट बंगाल के अंदर, झारखंड के अंदर और उसके अलावा कर्नाटक के अंदर, जहाँ करंटली इसके कुछ इंपॉर्टेंट ऑनगोइंग प्रोजेक्ट्स हैं। अब हम चलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। नेक्स्ट पार्ट में हम चेकआउट करते हैं यहाँ पे कंपनी के एक्सपीरियंस को। तो कंपनी को करंटली दोस्तों थर्टी सेवन साल का एक्सपीरियंस है इस पूरी इंडस्ट्री में। यहाँ पे आप कह सकते हैं कंस्ट्रक्शन की इंडस्ट्री में। यहाँ पे कंपनी ने वन हंड्रेड थ्री प्लस प्रोजेक्ट्स को कंप्लीट किया है अभी तक। ऑनगोइंग जो कंपनी के प्रोजेक्ट्स हैं इस टाइम पे सेवन है। यहाँ पे इसके अलावा दोस्तों वन ट्वेंटी प्लस की इसके पास फ्लीट साइज है, तो जिसके कारण कंपनी यहाँ पे काफ़ी बड़े तरीके से पार्टिसिपेट कर पाती है। इसके अलावा देखिए कुछ और इंपॉर्टेंट डिटेल चेकआउट करते हैं। यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले अगर आप देखें जो Specialization कंपनी ऑफर करती है, तो यहाँ पे कंपनी कंस्ट्रक्शन की कंपनी जैसे मैंने आपको बताया मेनली कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में काम करती है। तो थर्टी सेवन साल का एक्सपीरियंस होने के कारण दोस्तों ये कंपनी इस टाइम पे मरीन वर्क्स करती है, यहाँ पे रोड और ब्रिजेस बिल्ड करती है, बिल्डिंग और इंफ्रास्ट्रक्चर के वर्क करती है। इसके अलावा यहाँ पे इलेक्ट्रिफिकेशन का वर्क भी कंपनी ने करना शुरू किया है।
यहाँ पे एक्सटेंसिव नॉलेज है कंपनी को दोस्तों और एक्सपर्टीज है हाई क्वालिटी के प्रोजेक्ट्स को कंप्लीट करने की और टाइमली मैनर पे यहाँ पे डिलीवर करने की अपने Clients को। तो आप दोस्तों अगर आप नेक्स्ट पार्ट में देखें तो यहाँ पे आप कंपनी के बिजनेस को चार पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। पहला हो गया यहाँ पे मरीन वर्क्स, दूसरा हो गया यहाँ पे रोड्स एंड ब्रिजेस, तीसरा हो गया यहाँ पे बिल्डिंग और इंफ्रास्ट्रक्चर का, और चौथा इलेक्ट्रिफिकेशन का। तो मरीन वर्क्स के अंदर दोस्तों इस टाइम पे वेल स्टेब्लिश प्लेयर है एक, इससे काफ़ी बड़े तरीके से इस इंडस्ट्री के अंदर जाना जाता है। कंपनी ऑफर करती है यहाँ पे एक्सपर्टीज और नॉलेज जो इसने गेन की है सालों के एक्सपीरियंस से यहाँ पे मरीन वर्क्स करके। इसके अलावा दोस्तों दूसरा पार्ट है इसके बिजनेस का, जहाँ पे कंपनी स्पेशलाइज करती है वो रोड और ब्रिजेस में करती है। यहाँ पे कंपनी एक रिलायबल पार्टनर है काफ़ी बड़ी बड़ी कंपनियों की, और रोड और ब्रिजेस बनाने में इसे एक्सपर्टीज हासिल है। और इसके अंदर भी दोस्तों कंपनी को काफ़ी तगड़ा एक्सपीरियंस है, क्योंकि पिछले थर्टी सेवन साल से कंपनी इस इंडस्ट्री में काम कर रही है और करंटली कंपनी दोस्तों हर तरह के सोल्यूशन प्रोवाइड कर पाती है रोड और ब्रिजेस के वर्क से रिलेटेड। इसके अलावा यहाँ पे थर्ड वर्क आता है बिल्डिंग और इंफ्रास्ट्रक्चर के वर्क का। इसके अंदर दोस्तों कंपनी लीडर है कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में भी। यहाँ पे कंपनी देखिए एक्सटेंसिव एक्सपीरियंस रखती है बिल्डिंग और इंफ्रास्ट्रक्चर के फील्ड में, और साथ में यहाँ पे कंपनी के पास एक्सपर्ट टीम है जो डिलीवर करती है top notch solutions high quality के रिजल्ट्स के साथ। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे लास्ट वर्क आता है इलेक्ट्रिफिकेशन का। यहाँ पे देखिए कंपनी एक लीडिंग प्रोवाइडर है इलेक्ट्रिफिकेशन सोल्यूशन प्रोवाइड करने के लिए, एक्सटेंसिव एक्सपीरियंसेस से डिलीवर करने के लिए, जो सक्सेसफुल यहाँ पे इलेक्ट्रिफिकेशन के प्रोजेक्ट्स होते हैं इनको। तो इस तरीके से आप कंपनी के बिजनेस को चार पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। तो दोस्तों अब मैं आपको कंपनी की ये सारी सर्विसेज के बारे में और डिटेल में चेकआउट कराता हूँ। तो सबसे पहले अगर आप देखें मरीन का जो स्ट्रक्चर इस टाइम पे, इसमें कंपनी यहाँ पे पाइनियर है कंस्ट्रक्शन के फील्ड में। यहाँ पे करंटली कंपनी कंस्ट्रक्ट करती है स्ट्रक्चर्स को, जैसे जेटीज हो गई, यहाँ पे बर्ड्स हो गई, और इसके अलावा यहाँ पे इंटेक वर्क्स। तो यहाँ पे करंटली दोस्तों कंपनी ने कंस्ट्रक्शन किया है मल्टी यूजर लिक्विड टर्मिनल का कोचिन पोर्ट के अंदर। इसके अलावा कंपनी ने कंस्ट्रक्शन किया है यहाँ पे कोस्टल बर्थ का और जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ट्रस्ट के लिए। इसके अलावा कंपनी ने कंस्ट्रक्शन किया है jetty with loading facility at naval dockyard Visakhapatnam और डीजीएनपी। यहाँ पे इसके अलावा दोस्तों कंपनी ने देखिए कंस्ट्रक्शन किया है ऑफ अप्रोच टेस्टिल और टैंकर जेटी बर्थ का यहाँ पे एनओसीएल के लिए नियर तमिलनाडु, और ये कंपनी ने किया यहाँ पे ईपीसी बेसिस पे। इसके अलावा कंपनी ने यहाँ पे कंस्ट्रक्शन किया है सेकंड लिक्विड केमिकल और यहाँ पे POL berth of Perepau Mumbai for Mumbai port trust. तो जैसा मैंने आपको दिखाया कंपनी की सर्विस यहाँ पे इंक्लूड होती है वेल्व्स की, यहाँ पे बर्ड्स की, जेटीज की, मूरिंग डॉल्फाइंस की, उसके अलावा इंटेक स्ट्रक्चर ब्रेक वाटर्स, यहाँ पे कोस्टल शोर प्रोटेक्शन वर्क। इस तरीके से मैरीन स्ट्रक्चर के अंदर कंपनी काम कर रही है। इसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। नेक्स्ट पार्ट में आपको चेकआउट करता हूँ रोड और ब्रिजेस का इसका वर्क। तो यहाँ पे दोस्तों कंपनी स्पेशलाइज करिए देखिए कंस्ट्रक्शन में मेजर और माइनर ब्रिजेस के। तो करंटली दोस्तों कंपनी ने इंप्रूव किया है यहाँ पे मूवमेंट जो होती है यहाँ पे नेटवर्क इन नांदेड़ सिटी अंदर J N N U R M package number two, यहाँ पे कंस्ट्रक्शन हुआ है दोस्तों गोदावरी रिवर ब्रिज का और साथ में रोड नंबर टेन का। इसके अलावा कंपनी ने यहाँ पे इंप्रूवमेंट किया है और वाइडनिंग का काम किया है यहाँ पे जलंधर अमृतसर जो रोड प्रोजेक्ट है इसका, और ये एन एच वन के अंदर आता है स्टेट ऑफ पंजाब में। इसके अलावा कंपनी ने कंस्ट्रक्शन किया यहाँ पे मेजर ब्रिज का अक्रॉस ब्यास रिवर। इसके अलावा कंपनी ने यहाँ पे गांधार हाजिरा ट्रांसमिशन प्रोजेक्ट किया है, नर्मदा रिवर क्रॉसिंग पाइलिंग और सिविल वर्क। साथ में यहाँ पे कंपनी ने कंस्ट्रक्शन किया है रोड ओवर ब्रिज का जो N H forty five A में किया है पुडुचेरी में। तो यहाँ पे करंटली कंपनी की सर्विस इंक्लूड करती है मेजर और माइनर ब्रिजेस, यहाँ पे स्टील गर्डर्स, उसके अलावा पी एस यू गर्डर्स, यहाँ पे कंपोजिट गर्डर्स और इसके अलावा रेड कम रोड ब्रिजेस। तो ये कंपनी की सर्विस हो गई यहाँ पे रोड और ब्रिजेस की तरफ को। अब हम चलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। नेक्स्ट पार्ट में चेकआउट करते हैं जो कंपनी का यहाँ पे बिल्डिंग और इंफ्रास्ट्रक्चर का वर्क है, इसके अंदर कंपनी ने क्या क्या किया है।
तो यहाँ पे कंपनी दोस्तों स्पेशलाइज करती है इंफ्रास्ट्रक्चर के डेवलपमेंट वर्क में। यहाँ पे कंपनी ने एग्जीक्यूट किया है फ्रेम स्ट्रक्चर्स। तो यहाँ पे कंपनी ने लीमा खोंग में मणिपुर में काम किया आर्मी के लिए। इसके अलावा augmentation of steam system repair infrastructure at naval dockyard Visakhapatnam में इन्होंने किया है। यहाँ पे कंपनी ने सेटअप किया है overhauling facility for M thirty six G Ts at I N S Accelya Visakhapatnam में। कंस्ट्रक्शन किया यहाँ पे कंपनी ने प्रिपरेशन हैंगर का आई एन एस कलिंगा में विशाखापट्टनम में। रिनोवेशन किया यहाँ पे, रिफर्बिशमेंट किया यहाँ पे वेपन रिपेयर्स फैसिलिटी का नेवल डॉकयार्ड में विशाखापट्टनम के अंदर। इस तरीके से दोस्तों कंपनी ने यहाँ पे आर्मी के लिए आप देख सकते हैं क्लियरली यहाँ पे डिफेंस से रिलेटेड कंस्ट्रक्शन काम किए हैं। तो कंपनी की अगर आप सर्विस देखें इसके अंदर इंक्लूड आ रही है दोस्तों यहाँ पे बिल्डिंग और इंफ्रा में यहाँ पे सिविल वर्क, पावर और रिफाइनरी के projects, port development works, transmission lines के, sport complexes, building works, water intake systems, heavy RCC, pre stressed यहाँ पे कंक्रीट और स्टील स्ट्रक्चर्स, उसके अलावा फार्म वेयर हाउसेज और इंडस्ट्रियल शेड्स। इस तरीके से कंपनी इस सेगमेंट में काम कर रही है। हम चलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। नेक्स्ट पार्ट में दोस्तों यहाँ पे इलेक्ट्रिफिकेशन के अंदर देखिए कंपनी के जो वर्क आते हैं इसमें रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन आता है और लो टेंशन और हाई टेंशन वर्क आता है। तो यहाँ पे सिंपल लिमिटेड वर्क है जिसके अंदर कंपनी काम कर रही है। तो ये दोस्तों मैंने आपको देखी सर्विस से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल चेकआउट कराई। इसके अलावा दोस्तों अगर आप लोग चेकआउट करना चाहते हैं कि कंपनी ने पास में कौन कौन से प्रोजेक्ट्स को कंप्लीट किया है तो कंपनी की वेबसाइट में आप जाके चेकआउट कर सकते हैं, क्योंकि काफ़ी बड़े प्रोजेक्ट्स हैं या आप कह सकते हैं लिस्ट काफ़ी लंबी है जिन प्रोजेक्ट्स को कंपनी ने कंप्लीट किया है। अब हम चेकआउट करते हैं कि करंटली कंपनी के कौन कौन से इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं। तो यहाँ पर दोस्तों अगर आप सबसे पहले देखें ऑनगोइंग प्रोजेक्ट्स में, तो यहाँ पे आपको कुछ इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट्स दिखेंगे जो कंपनी के करंटली चल रहे हैं। तो सबसे पहला प्रोजेक्ट जो आता है यहाँ पे national highway authority of India की तरफ से आता है, यानी एन एच ए आई की तरफ से। यहाँ पे कंस्ट्रक्शन हो रहा है फोर लेन ब्रिज का, ये हो रहा है फराका के अंदर। और करंटली दोस्तों जो कंप्लीशन हो चुका था देखिए यहाँ पे ट्वेंटी ट्वेंटी की शुरुआत में फिफ्टी वन परसेंट हो चुका था। अभी करंटली देखिए मुझे स्टेटस पता नहीं है इसका कितना हो चुका है, तो मुझे लगता है कि प्रोजेक्ट यहाँ पे कंप्लीट होने वाला होगा। इसके अलावा देखिए आपको इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट्स और देखिए यहाँ पे, तो यहाँ पे आपको एक और इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट दिखेगा। यहाँ पे कंपनी आपको कंस्ट्रक्ट करती हुई दिख रही है बर्ड्स टेस्टल को for an approach development of barrage vessel loading jetty for Honavar. तो ये होनोवर पोर्ट ट्रस्ट है, इसकी तरफ को कर रही कंपनी प्रोजेक्ट। यहाँ पे देखिए पाँच परसेंट प्रोजेक्ट कंप्लीट हुआ है, यहाँ पे क्लियरली मेंशन कर रखा है। इसके अलावा दोस्तों अगला इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है देखिए जो कंपनी कर रही है हल्दिया के अंदर कर रही है। यहाँ पे कंपनी डिजाइन कर रही है, फैब्रिकेशन कर रही है और सप्लाई कर रही है, इरेक्शन टेस्टिंग कर रही है, साथ में कमीशनिंग और हैंडलिंग कर रही है यहाँ पे फायर फाइटिंग फैसिलिटीज के अंदर, और साथ में यहाँ पे कॉम्प्रिहेंसिव ऑपरेशन और मेंटेनेंस का भी काम करेगी कंपनी दस सालों के लिए। तो यहाँ पे दोस्तों जो कंप्लीशन हुआ है देखिए सेवेंटी फाइव परसेंट आपको कंप्लीशन होता दिख रहा है, और जो मेन प्रोजेक्ट है यहाँ पे फायर फिटिंग की तरफ को है। इसके बाद अगर हम नेक्स्ट पार्ट में चेकआउट करें, यहाँ पे आपको कुछ और इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट दिखेंगे। यहाँ पे आपको कंपनी रिकंस्ट्रक्शन करती हुई दिख रही है N one N three jetty का विशाखापट्टनम में। यहाँ पे जेटी और मरीन स्ट्रक्चर है जो इसको कैटेगरी में मेंशन कर रखा है। थर्टी एट परसेंट कंप्लीट हो चुका है इस टाइम पे वर्क। इसके अलावा अगर आप देखें दोस्तों नेक्स्ट यहाँ पे propose construction of cruise berth at channel berth in outer harbour of Visakhapatnam port. ये प्रोजेक्ट भी इस टाइम पे जेटी मरीन स्ट्रक्चर का है, यहाँ पे भी फिफ्टी फोर परसेंट वर्क कंप्लीट हो चुका है। इसके अलावा अगर आप देखें दोस्तों यहाँ पे आपको दिखेगा provision of three lane slip पे five hundred ton capacity at Port Blair. ये वर्क दोस्तों करंटली यहाँ पे सिक्स परसेंट कंप्लीट हुआ है। इसके अलावा आपको दिखेगा यहाँ पे सातवां प्रोजेक्ट जो इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है कंपनी का, development of fishery harbour Veraval में, जिसे आप सोमनाथ के नाम से भी जानते हैं। यहाँ पे दोस्तों प्रोजेक्ट इस टाइम पे कुछ भी कंप्लीट नहीं हुआ है और इसमें आपको वर्क शुरू होता हुआ दिखेगा।
तो ये मैंने आप लोगों को कुछ इंपॉर्टेंट सात प्रोजेक्ट दिखाए जो इस टाइम पे कंपनी के करंटली चल रहे हैं। अब हम चलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। नेक्स्ट पार्ट में आप लोग को चेकआउट कराता हूँ कंपनी के करंटली Clients है जो काफ़ी बड़े बड़े यहाँ पे आपको Clients दिखेंगे। यहाँ पे वेदांता जैसी बड़ी कंपनी है दोस्तों जो करंटली कंपनी की क्लाइंट है। इसके अलावा आपको मुंबई पोर्ट ट्रस्ट दिखेगा, यहाँ पे आपको विजाग स्टील दिखेगा, इसके अलावा यहाँ पे आपको नांदेड़ नगर पालिका दिखेगी, यहाँ पे आपको जे एन पी टी दिखेगा, यहाँ पे इंडियन रेलवे दिख रहा है आपको, ग्रेटर विशाखापट्टनम म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन दिख रहा है। इसके अलावा भी कई बड़े बड़े क्लाइंट है दोस्तों। यहाँ पे एस आर प्रोजेक्ट्स हो गया, उसके अलावा यहाँ पे इंडियन नेवी हो गई, डी आर डी हो गया, कॉनकोर हो गया। तो यहाँ पे आप क्लियर देख सकते हैं दोस्तों इंडियन आर्मी की तरफ को भी यहाँ पे कंपनी डिफेंस कंस्ट्रक्शन का काम करती है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे कुछ और इंपॉर्टेंट देखे Clients है कंपनी के, अदानी जैसे, उसके अलावा कोचिन पोर्ट ट्रस्ट जैसे और एन एच ए आई जैसे। तो इतनी छोटी कंपनी होने के बाद भी दोस्तों काफ़ी बड़े बड़े Clients हैं जिनको कंपनी करंटली सर्व कर रही है। अब मैं आप लोग को लेकर चलता हूँ नेक्स्ट पार्ट में। यहाँ पे दोस्तों हम चेकआउट करेंगे कंपनी की करंटली जो ऑर्डर बुक है इसको, और उसके अलावा यहाँ पे मैनेजमेंट की गाइडेंस को। तो करंटली दोस्तों कंपनी की ऑर्डर बुक है यहाँ पे 2069 करोड़ की है, तो काफ़ी तगड़ी ऑर्डर बुक है। जो एफ वाई ट्वेंटी फोर में दोस्तों इसके टोटल रेवेन्यू थे इसके छः गुना यहाँ पे कंपनी की करंट ऑर्डर बुक है। यहाँ पे मैं आपको जब कंपनी के फाइनेंशियल चेकआउट कराऊंगा तो डिटेल में इसके यहाँ पे एफ वाई ट्वेंटी फोर के रेवेन्यू चेकआउट कराऊंगा। लेकिन अगर आप दोस्तों इमेजिन कीजिए यहाँ पे छः गुना यहाँ पे ऑर्डर बुक होना जो करंट ईयर है इसके रेवेन्यू के, ये कंपनी को यहाँ पे फ्यूचर की रेवेन्यू की विजिबिलिटी भी देता है। इसके अलावा करंटली दोस्तों यहाँ पे एल वन बिडर भी है काफ़ी, देखिए इस टाइम पे बिग ऑर्डर्स के अंदर। यहाँ पे एफ वाई ट्वेंटी फाइव की देखिए जो गाइडेंस है इसके ऑनवर्ड्स की, यहाँ पे कंपनी ने कह रखी है थर्टी से थर्टी फाइव परसेंट की ओवर नेक्स्ट फाइव सेवन ईयर्स। और इसकी पूरी पॉसिबिलिटी है दोस्तों जिस हिसाब से इसकी ऑर्डर बुक दिखती है स्ट्रॉन्ग। यहाँ पे एफ वाई ट्वेंटी फाइव का अगर आप रेवेन्यू की गाइडेंस देखें तो फाइव ट्वेंटी फाइव करोड़ की है। अब करंटली दोस्तों कंपनी के जो प्रॉफिट हुए थे देखिए यहाँ पे ट्वेंटी करोड़ के आसपास हुए थे ट्वेल्व करोड़ से, तो एक साल में काफ़ी अच्छा जंप था। लेकिन दोस्तों यहाँ पे ट्वेंटी करोड़ के आसपास से बढ़ के अगर यहाँ पे फोर्टी टू करोड़ होते हैं इस साल तो काफ़ी शानदार आपको यहाँ पे ग्रोथ देखने को मिलेगी। इसके अलावा यहाँ पे एफ वाई ट्वेंटी सिक्स के दोस्तों जो रेवेन्यू की गाइडेंस है सेवन हंड्रेड करोड़ की है और यहाँ पे प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की गाइडेंस सिक्सटी से सिक्सटी फाइव करोड़ की है। और जैसा मैंने आपको बताया कंपनी ने पिछले साल यहाँ पे थ्री फोर्टी करोड़ के आसपास के रेवेन्यू जनरेट किए थे और इस साल अगर दोस्तों यहाँ पे फाइव ट्वेंटी फाइव करोड़ होता है तो काफ़ी तगड़ा जंप होगा। करंटली कंपनी दोस्तों ट्रेड कर रही है सेवन एक्स अपने फॉरवर्ड पी पे और जस्ट यहाँ पे four point five X F Y twenty six के ई पी एस के बेसिस पे। तो ये दोस्तों खाली गाइडेंस है, यहाँ पे हमें लगातार कंपनी को ट्रैक करना होगा कि कंपनी इस तरीके से परफॉर्म कर पाती है कि नहीं। लेकिन यहाँ पे गाइडेंस पे अपनी कंपनी सही बैठी तो यहाँ पे काफ़ी तगड़ी आपको ग्रोथ देखने को मिल सकती है, क्योंकि करंटली भी जो कंपनी के Valuations है काफ़ी ज़्यादा चीप है। अब मैं आप लोग को लेकर चलता हूँ नेक्स्ट पार्ट में। नेक्स्ट पार्ट में दोस्तों हम चेकआउट करते हैं सबसे पहले कंपनी की मार्केट कैप। जैसा मैंने आपको बताया था अभी भी कंपनी का साइज काफ़ी छोटा है, थ्री हंड्रेड करोड़ से नीचे की कंपनी है। यहाँ पर दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट बात यही है कि कंपनी इस टाइम पे काफ़ी ज़्यादा चीप है। अगर आप यहाँ पे इसका पी रेशियो देखें थर्टीन पॉइंट थ्री का है। यहाँ पे जो इंडस्ट्री का पी है दोस्तों ट्वेंटी फोर का दिखेगा, तो इंडस्ट्री के मुकाबले आपको लगभग आधे Valuations पे कंपनी मिल रही है। यहाँ पे रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड भी सिक्सटीन का है, रिटर्न ऑन इक्विटी भी ट्वेल्व का है, जो काफ़ी डिसेंट है। यहाँ पे इसके अलावा पिछले तीन साल की सेल्स ग्रोथ नाइनटीन परसेंट की है, पिछले तीन साल की जो प्रॉफिट ग्रोथ है सिक्सटीन परसेंट की है। तो यहाँ पे दोस्तों काफ़ी बढ़िया प्रॉफिट ग्रोथ और सेल्स ग्रोथ भी दिखती है कंपनी की, इतनी छोटी कंपनी होने के बाद भी।
इसके अलावा यहाँ पे अगर आप चेकआउट करें डेप्ट टू इक्विटी रेशियो में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, जीरो पॉइंट एट नाइन परसेंट का है। और यहाँ पर दोस्तों मुझे लगता है कि आने वाले टाइम में इंफ्रा का कंस्ट्रक्शन का काम काफ़ी बड़े तरीके से चलेगा, खासकर यहाँ पे जो डिफेंस कंस्ट्रक्शन है और जो मैरीटाइम वर्क्स है उसमें भी आपको तेजी आती दिखेगी, तो ये इस कंपनी के लिए काफ़ी पॉजिटिव हो सकता है। अब देखिए हम कुछ और इंपॉर्टेंट डिटेल चेकआउट करते हैं। यहाँ पे मैं आपको कंपनी के देखिए फाइनेंशियल चेकआउट कराता हूँ। तो Financials में अगर आप देखें दोस्तों, सबसे पहले कंपनी की सेल्स को चेकआउट कीजिए। तो कंपनी की सेल्स देखिए क्वार्टरली बेस पे काफ़ी बड़े तरीके से जंप करी थी, लेकिन यहाँ पे आपको इस जून के क्वार्टर में थोड़ा डिप आता हुआ दिखा था। तो यहाँ पे क्वार्टरली बेस पे तो दोस्तों आपको थोड़ा सा डिप दिखेगा। देखिए मार्च ट्वेंटी फोर की जो कंपनी की सेल्स थी वन फोर्टी करोड़ की थी, जून में एट्टी फोर करोड़ की हुई थी। लेकिन अगर आप यहाँ पे ईयर ऑन ईयर बेस पे देखें तो थर्टी एट करोड़ से जंप करके सेल्स यहाँ पे एट्टी फोर करोड़ की हुई थी। तो काफ़ी ह्यूज इंक्रीज आप कर सकते हैं, यहाँ पे डबल हो गई कंपनी की सेल्स एक साल के अंदर। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे प्रॉफिट देखिए काफ़ी शानदार तरीके से इंक्रीज हुआ है, जबकि यहाँ पे मार्जिन में थोड़ा सा इंपैक्ट पड़ता। मार्जिन 21% से यहाँ पे गिर के इस क्वार्टर में करीबन 16% के आसपास के हो गए थे, लेकिन फिर भी दोस्तों यहाँ पे सेल्स काफी शानदार तरीके से बढ़ी थी, जिसके कारण आपको देखिए प्रॉफिट 2.80 करोड़ से जंप करके यहाँ पे 5.31 करोड़ के होते हुए दिखे। तो काफी बड़े तरीके से यहाँ पे कंपनी ने ईयर ऑन ईयर बेस पे परफॉर्म किया था। अब दोस्तों यहाँ पे अगर आप ओवरऑल परफॉर्मेंस देखें ओवर द ईयर्स कंपनी कैसा रहा है, तो यहाँ पे आपको लगातार देखिए कंपनी के जो मार्जिन है काफी बड़े तरीके से मेंटेन दिखेंगे 15% के आसपास पिछले 3-4 सालों में। यहाँ पे अगर आप देखें पेंडेमिक के बाद हल्का सा डिप आया मार्जिन में, 16% के मार्जिन है, फिर यहाँ पे मार्च 22 में 12% के है, फिर 18% के, फिर 15% के। इस हिसाब से काफी बड़े तरीके से कंपनी ने 15% के आसपास के मार्जिन को मेंटेन कर रखा है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे ट्रेलिंग 12 मंथ के बेस पे भी 14% की कंपनी के मार्जिन है। और यहाँ पे कंपनी की देखिए सेल्स भी काफी बड़े तरीके से बढ़ी है 2022 के बाद से। तो कंपनी की जो 209 करोड़ की सेल्स थी इसमें जंप आया, ये 300 करोड़ की हुई और यहाँ पे 24 में 341 करोड़ की हुई। तो लगातार यहाँ पे सेल्स भी काफी बड़े तरीके से आपको इंक्रीज होती दिख रही है। सिमिलर चीज दोस्तों आपको यहाँ पे प्रॉफिट में भी दिखेगी। प्रॉफिट में देखिए जो डिप आया था 22 में 6 करोड़ के प्रॉफिट हो गए थे, 23 में इसमें जंप आया 12 करोड़ का, करंटली यहाँ पे 20 करोड़ के हो गए। और जैसा मैंने आपको दिखाया दोस्तों लगातार जो इंक्रीज है यहाँ पे जो मैनेजमेंट की गाइडेंस है वो भी काफ़ी पॉजिटिव है, तो हमें फ्यूचर की जो रेवेन्यू की विजिबिलिटी है ये भी दिखती है। तो ये मैंने आप लोगों को कंपनी की फाइनेंशियल परफॉर्मेंस दिखाई। अब हम चलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। नेक्स्ट पार्ट में हम चेकआउट करते हैं कंपनी की Balance Sheet को। यहाँ पे रिसेंटली दोस्तों कंपनी ने देखिए थोड़ी सी बोरिंग्स को इंक्रीज किया है। तो यहाँ पे जो रिजर्व और बोरिंग है ये आपको बराबर दिखेंगी। यहाँ पे रिजर्व करीबन देखिए 144 करोड़ के हैं और बोरिंग यहाँ पे 150 करोड़ की है। लेकिन जिस हिसाब से दोस्तों पिछले 2-3 सालों में कंपनी के रिजर्व बढ़े हैं, यहाँ पे 112 करोड़ से 125 करोड़ और 144 करोड़ आपको यहाँ पे रिजर्व और भी बड़े तरीके से इंक्रीज होते दिखेंगे। तो यहाँ पे हम बोरिंग की सिचुएशंस को आने वाले क्वार्टर्स में मॉनिटर करते रहेंगे। करंटली दोस्तों जो लॉन्ग टर्म बोरिंग्स है देखिए वो काफी कम है। तो यहाँ पे 150 करोड़ में से 100 करोड़ की जो बोरिंग है वो शॉर्ट टर्म बोरिंग्स है। इसके अलावा दोस्तों कंपनी काफी बड़े तरीके से देखिए करंटली यहाँ पे सी डब्ल्यू I P करी है। यहाँ पे जो कैपिटल वर्क इन प्रोग्रेस दिख रहा है आपको करीबन 28 करोड़ का दिख रहा है और करंटली कंपनी के एसेट जो इस टाइम पे 53 करोड़ के हैं। तो कंपनी दोस्तों यहाँ पे ग्रोथ पे देखिए इन्वेस्ट कर रही है। आने वाले टाइम में कंपनी काफी शानदार तरीके से आपको परफॉर्म करती हुई दिख सकती है, क्योंकि मेनली दोस्तों जो खर्चा होगा कंपनी का प्लांट मशीनरी और इक्विपमेंट्स के अंदर होगा। तो ये मैंने आपको यहाँ पे Balance Sheet की कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दिखाई। अब हम चलते हैं नेक्स्ट पार्ट में।
नेक्स्ट पार्ट में हम चेकआउट करते हैं कैश फ्लोज को। तो कैश फ्लोज भी दोस्तों पिछले तीन साल से कंपनी के पॉजिटिव है। अगर आप यहाँ पे कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ देखें तो देखिए यहाँ पे मार्च ट्वेंटी टू में आपको कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटी यहाँ पे ट्वेल्व करोड़ का दिखेगा, ट्वेंटी थ्री में सिक्सटीन करोड़ का और ट्वेंटी फोर में सत्रह करोड़ का। इसके बाद मैं आपको चेकआउट करता हूँ नेक्स्ट पार्ट। नेक्स्ट पार्ट में अगर आप चेकआउट कीजिए दोस्तों, यहाँ पे कंपनी का जो कैश कन्वर्जन साइकिल है हल्का सा आपको बढ़ता हुआ दिख रहा है, लेकिन यहाँ पे जो वर्किंग कैपिटल डेज है टू हंड्रेड डेज के आसपास मेंटेन दिख रहे हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आगे चलते हुए कंपनी को इसको इंप्रूव करने की जरूरत है यहाँ पे कैश कन्वर्जन साइकिल को भी और साथ में वर्किंग कैपिटल डेज को भी, और कंपनी ने देखिए इंप्रूव करके दिखाया है। अगर आप इससे पहले चेकआउट कीजिए तो यहाँ पे करीबन थ्री हंड्रेड डेज से ऊपर होता था, थ्री सिक्सटी डेज तक भी गया था, लेकिन करंटली ये घट करके टू फिफ्टी की रेंज में आया है। तो इस चीज़ पर भी हम ध्यान रखेंगे। अब दोस्तों इस टाइम पे करंटली कंपनी काफ़ी छोटी कंपनी है, इसलिए मैं इस कंपनी को बहुत हार्शली जज नहीं कर रहा हूँ। यहाँ पे हम कुछ टाइम देंगे कंपनी को ग्रो करने के लिए। तभी मैं आपसे कहता हूँ अगर आप इस तरह की कंपनी में बाय करते हैं तो आपको यहाँ पे मैनेजमेंट को थोड़ा टाइम देना पड़ेगा, आपको पेशेंस रखनी पड़ेगी। जैसे मैंने आपको दिखाया कंपनी के Valuations काफ़ी ज़्यादा चीप है, तो यहाँ पे इस तरह के स्टॉक्स में मार्जिन ऑफ सेफ्टी भी अच्छी होती है, तो आप पेशेंटली होल्ड कर सकते हैं। अब मैं आप लोग को निकलता हूँ नेक्स्ट पार्ट में। नेक्स्ट पार्ट में हम चेकआउट करते हैं यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न को। शेयर होल्डिंग पैटर्न में भी आपको दिखेगा दोस्तों पिछले कुछ सालों से यहाँ पे कंपनी ने लगातार अपनी होल्डिंग को मेंटेन कर रखा है। तो यहाँ पे प्रमोटर ने पिछले कई क्वार्टर से 67% के आसपास की अपनी होल्डिंग को मेंटेन कर रखा है। तो ये दोस्तों मैंने आपको कंपनी के Valuations की साइड से, इसके Financials की साइड से और इसकी Balance Sheet की तरफ से कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दिखाई। अब मैं आपको लेकर चलता हूँ नेक्स्ट पार्ट में, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है, यह है कंपनी के टेक्निकल चार्ट्स। तो टेक्निकल चार्ट्स में दोस्तों आप क्लियरली देख सकते हैं एक इंपॉर्टेंट रेंज है काफ़ी साल पुरानी, जिसको स्टॉक ब्रेक करने की कोशिश कर रहा है। इसको देखिए रिसेंटली स्टॉक ने ब्रेक भी किया है। यहाँ पर दोस्तों इंपॉर्टेंट रेंज है करीबन 113 से 124 के आसपास की। अगर आप देखिए स्टॉक ने दोस्तों इससे पहले 218 के आसपास इस रेंज को ब्रेक करने की कोशिश की थी। इसके बाद पेंडेमिक के बाद लगातार स्टॉक का प्राइस नीचे गिरा था, यहाँ पे मार्जिन पे इंपैक्ट हुआ था। इसका 22 के बाद से दोस्तों स्टॉक ने दोबारा से देखिए गिरने के बाद यहाँ पे रिकवरी दिखाने की शुरुआत की, जैसा आपको कंपनी के प्रॉफिट में भी दिखा है। यहाँ पे 22 से कंपनी ने रिकवरी दिखाई है और 22 से लगातार लेके अभी तक कंपनी का प्राइस दो साल से यहाँ पे अप ट्रेंड में है। यहाँ पे स्टॉक दोस्तों काफी बड़े तरीके से देखिए मल्टीप्लाई हो चुका है। तो अगर आप लोग यहाँ पे प्योरली प्राइस के टर्म्स में देखें तो साढ़े तीन गुना से ज़्यादा इसका साइज बढ़ चुका है। यहाँ पे 35 के आसपास का था इसका रेट दोस्तों दो साल पहले, और करंटली कंपनी का जो रेट हो चुका है इस टाइम पे 123 का हो चुका है। तो यहाँ पे साढ़े तीन गुना दोस्तों इंक्रीज काफी तगड़ा इंक्रीज होता है। जिस हिसाब से देखिए कंपनी वर्क करी है, स्लोली स्लोली कंपनी ग्रो करती आ रही है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे करंटली एक इंपॉर्टेंट लेवल आ चुका है देखिए 113 से 124 का, और मैंने आपको यहाँ पे टेक्निकल चार्ट्स में भी 124 का लेवल बता रखा है। तो इससे पहले भी दोस्तों यहाँ पे 2021 में जुलाई के आसपास स्टॉक ने इस रेंज को ब्रेक करने की कोशिश की थी, लेकिन यहाँ से आपको दोबारा करेक्शन आता दिखा था। लेकिन इस बार देखिए जब स्टॉक ने इसको ब्रेक करने की कोशिश की है तो यहाँ पे आप लोग को वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट आता हुआ दिख रहा है। यहाँ पे भी काफी शानदार तरीके से बाइंग वाली होती दिख रही है आपको। नीचे देखिए दोस्तों काफी लंबे टाइम से देखिए यहाँ पे पूरे 2024 में आपको काफी अच्छी वॉल्यूम के साथ बाइंग आती हुई दिख रही है। इससे हमें लगता है कि यहाँ पे आपको स्टॉक का प्राइस काफी बड़े तरीके से ऊपर की तरफ आता दिख सकता है। अब यहाँ पे दोस्तों कुछ डिफरेंट चीज़ें हुई हैं, देखिए अगर आप यहाँ पे चेकआउट कीजिए 2024 में पूरे टाइम स्टॉक ने कंसोलिडेट किया था इस प्राइस में। इसके बाद यहाँ पे जून जुलाई के आसपास स्टॉक ने ब्रेकआउट दिया शानदार तरीके से। इसके बाद ब्रेकआउट देने के बाद पिछले दो तीन महीने से दोबारा से स्टॉक कंसोलिडेशन फेज में आ चुका है। तो स्टॉक का प्राइस दोस्तों इनिशियली ब्रेकआउट देने के बाद थोड़ा ऊपर पहुंच गया था यहाँ पे 148 के आसपास, लेकिन जैसे मैंने आपको बताया रेंज काफी इंपॉर्टेंट है, तो करंटली स्टॉक इस रेंज में कंसोलिडेट कर रहा है। जैसे ही दोस्तों यहाँ पे दो तीन महीने का देखिए ब्रेकआउट निकलेगा मेरे को लगता है यहाँ पे इस बार के रिजल्ट पे डिपेंड करेगा, तो आपको स्टॉक का प्राइस थोड़ा ऊपर की तरफ को आता दिख सकता है। जैसा आप लोग को पता है दोस्तों, यहाँ पे जो इस तरह के स्टॉक होते हैं, खासकर ईपीसी कंपनियाँ और यहाँ पे Civil Construction और Defence Construction कंपनियाँ, इनमें आपको देखिए सेकंड हाफ ज़्यादा बेटर दिखता है। तो यहाँ पे दोस्तों ये भी पॉसिबिलिटी है कि यहाँ पे जो क्यू टू के रिजल्ट हो उतने बढ़िया ना आए, तो यहाँ पे क्यू थ्री और क्यू फोर के रिजल्ट ज़्यादा बेटर आने की संभावना है। तो यहाँ पर दोस्तों अगर आप लोग एंट्री करना चाहते हैं तो इनिशियल एंट्री आप लोग कर सकते हैं। इसके बाद देखिए हम स्टॉक में जो मेजोरिटी बाइंग करेंगे वो रिजल्ट आने के बाद करेंगे। तो मुझे लगता है यहाँ पे रिजल्ट डिसेंट भी आए दोस्तों, तो कंपनी का प्राइस यहाँ से भी ब्रेकआउट दे सकता है। और यहाँ पे रिजल्ट थोड़े नेगेटिव आए क्योंकि यहाँ पे ईपीसी कंपनी के रिजल्ट दोस्तों तीसरे और चौथे क्वार्टर में ज़्यादा बेटर आते हैं। तो यहाँ पे आपको थोड़ा कंसोलिडेशन फेज भी होता देख सकता है, जो हमारे लिए काफी बढ़िया मौका होगा स्टॉक में एक्यूमुलेट करने का। और जैसा आप लोगों ने देख लिया दोस्तों, जब भी देखिए इतने लंबे कंसोलिडेशन फेज टूटते हैं और ये तो छह सात साल पुराना कंसोलिडेशन फेज है, तो आपको यहाँ पे रन भी काफी अच्छी आती दिखेगी। तो यहाँ पे जैसे स्टॉक का प्राइस 124 की रेंज के ऊपर क्लोजिंग देने की शुरुआत करता है वीकली बेस पे, आपको उसके बाद यहाँ पे ब्रेकआउट स्टॉक को काफी ऊपर ले जाता हुआ दिख सकता है। तो इनिशियली तो दोस्तों स्टॉक को अपने देखे 2018 के लेवल को ब्रेक करना पड़ेगा, जो लेवल यहाँ पे 182 से 183 के आसपास के हैं और ये दोस्तों यहाँ पे छह सात साल पुराने लेवल है। एक बार लेवल ब्रेक हुए तो उसके बाद स्टॉक आपको अपनी नई जर्नी की शुरुआत करते हुए दिखेगा प्राइस के हिसाब से। और जैसा कि मैंने आपको दिखाया, यहाँ पे हमारा पूरा फोकस होना चाहिए कंपनी के एग्जीक्यूशन पे, क्योंकि यहाँ पे कंपनी की ऑर्डर बुक तो काफी स्ट्रॉन्ग है। 2000 करोड़ से ऊपर की कंपनी की ऑर्डर बुक है, लगभग 2100 करोड़ की, जो यहाँ पे कंपनी की एफ ट्वेंटी फोर की सेल्स से सिक्स टाइम्स है। तो ऑर्डर बुक तो दोस्तों यहाँ पे फ्यूचर की रेवेन्यू की विजिबिलिटी देती है, लेकिन यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि एग्जीक्यूशन कैसा रहता है। अगर एग्जीक्यूशन अच्छा रहा तो यहाँ पे कंपनी में काफी शानदार ग्रोथ होती दिखेगी। तो मैंने आप लोग को दोस्तों यहाँ पे टेक्निकल लेवल्स बता दिए हैं। 113 से 124 का प्राइस काफी बढ़ गया है। अगर आपको देखिए दोबारा से डिप आता हुआ दिखता है स्टॉक में और स्टॉक का प्राइस यहाँ पे 110 से 115 की रेंज में दोबारा से आता है, तो वो भी ऐड करने का मौका होगा। और या फिर लगातार स्टॉक यहाँ पे 124 के लेवल के ऊपर वीकली बेस पे क्लोजिंग देने की शुरुआत करता है, तो उसके बाद भी हमें काफी बड़े तरीके से बाइंग आती हुई दिखेगी। क्योंकि अगर आप लोग यहाँ पे 2018 के आसपास देखें तो स्टॉक में देखिए यहाँ पे इस लेवल पे काफी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल है। ये पूरी रेंज जो मैंने आपको बताई 13 से यहाँ पे करीबन 124 के आसपास की, और इस रेंज को अगर स्टॉक ने एक बार ब्रेक कर दिया तो उसके बाद आपको काफी पॉजिटिव मोमेंटम ऊपर की तरफ को आता हुआ दिखेगा। और यहाँ पर दोस्तों जो पूरी बाइंग होती हुई दिख रही है, देखिए आपको पिछले कई सालों में ये भी आपको क्लियरली दिखेगा कि 2024 में जितनी बाइंग हुई है उतनी आपको पहले होती नहीं दिखी है। तो ये बाइंग भी दोस्तों काफी बड़े तरीके से स्टॉक के प्राइस को ऊपर की तरफ ले जा सकती है। तो ये दोस्तों टेक्निकल चार्ट से कंपनी के, और जैसा कि मैं आपको हर वीडियो के लास्ट में बताता हूँ, ये कोई बैंक का रिकमेंडेशन नहीं है। आपको यहाँ पे स्टॉक के बारे में इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देखनी है, आपको अपनी खुद की भी स्टडी करनी है। अगर आप लोगों को कन्विक्शन आता है तभी आपको इस तरह के छोटे साइज की कंपनियों में एंटर करना है। तो होप करता हूँ आप लोग को आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप लोग को आज की वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching guys, take care.